हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel Study Vlogs with Shivendra पर। Bharatiya Sakshya Adhiniyam 2023 के एमसीक्यू सीरीज़ का आज हम सेकंड पार्ट लेकर आए हैं आप सभी के सामने। फर्स्ट पार्ट में हमने एक से थर्टी तक क्वेश्चन कराए हैं, आज थर्टी वन क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, तो लास्ट तक बने रहेगा सभी हमारे साथ। और साथ ही साथ इस वीडियो में हम दो हज़ार तेईस BSA के साथ ही साथ अठारह सौ बहत्तर वाला जो एविडेंस एक्ट है उसका भी हम साथ ही साथ कंपैरिजन करके चल रहे हैं। हमने क्वेश्चन दोनों को मिक्सचर करके पूछे हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अभी वो भी आ रहा है और अभी ए आई बी के सिलेबस में आप जानते हैं वो ही तीनों जो हैं रखे हुए हैं, इसलिए वो तो बिल्कुल हमें हंड्रेड परसेंट याद होने चाहिए और साथ ही न्यू भी याद होने चाहिए, ठीक है। क्योंकि हम लोगों की देखिए जो ड्यूटी है वो पढ़ना है, सिलेबस डिक्लेयर करना हमारा काम नहीं है। अब हमें नहीं पता कि सिलेबस में क्या चीज़ें आ जाएं, इसलिए अपना दिमाग ये लगाने की बजाय कि पुराने पढ़े न्यू, दोनों ही बड़े अच्छे तरीके से आप लोग पढ़ते रहें। शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है थर्टी फर्स्ट आज की वीडियो का, दूधनाथ पांडे बनाम उत्तर प्रदेश का जो केस है वो Bharatiya Sakshya Adhiniyam अठारह सौ बहत्तर, क्योंकि देखिए अभी फर्स्ट जुलाई से लागू हुए हैं तो मोस्टली बात है इनके अकॉर्डिंग तो कोई डिसीजन दिया नहीं गया, ठीक है। और तो केसेस कौन से रेफरेंस में रहेंगे आपके ओल्ड वाले, तो ये किस धारा से संबंधित है। अब यहाँ पर देखिए हम बात कर रहे हैं किसकी, अठारह सौ बहत्तर वाले एविडेंस एक्ट की। तो सिंपल सी बात है, ये चीज़ें जो हैं कौन से सेक्शन में रहेंगी आपके, सेक्शन रहेगा दूधनाथ पांडे बनाम उत्तर प्रदेश राज्य का जो केस है ये हमारा दिया हुआ है सेक्शन इलेवन, ठीक है। इनके किससे संबंधित है, सेक्शन इलेवन से संबंधित है, क्योंकि यहाँ से हमने पूछा कि दूधनाथ पांडे बनाम उत्तर प्रदेश का जो वाद है वो Bharatiya Sakshya Adhiniyam अठारह सौ बहत्तर की किस धारा से संबंधित है। तो जो आपका दूधनाथ पांडे का जो मामला था ये अन्यत्र उपस्थिति से संबंधित था, और अन्यत्र उपस्थिति के संबंध में जो प्रावधान किया गया है हमारे Bharatiya Sakshya Adhiniyam अठारह सौ बहत्तर के सेक्शन ग्यारह के अंतर्गत किया गया है, ठीक है। सेकंड ऑप्शन कह रहा है कि धारा नाइन, थर्ड ऑप्शन कह रहा है कि धारा बारह और फोर्थ ऑप्शन कह रहा है कि धारा एट। तो यहाँ पर देखिए अठारह सौ बहत्तर से हमने एक क्वेश्चन पूछा अठारह सौ बहत्तर में, तो यहाँ पर राइट ऑप्शन रहेगा ए। अगर हम आज के अकॉर्डिंग देखिए देखिए कि अन्यत्र उपस्थिति यानी कि वे तथ्य जो अन्यथा सुसंगत नहीं है कब सुसंगत हैं, when facts not otherwise relevant become relevant, ये चीज़ें जो हैं दो हज़ार तेईस BSA के अकॉर्डिंग कहाँ दी हुई हैं, तो हमें पढ़ने के लिए मिलेंगी सेक्शन नाइन में। बट ध्यान रखिएगा सेक्शन नाइन जो है BSA दो हज़ार तेईस है, बट यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा है अठारह सौ बहत्तर, राइट ऑप्शन रहेगा ए।
साथ ही साथ देखिए हम यहाँ के सेक्शंस भी आपको रिकॉल करा देते हैं, क्योंकि इससे क्या होता है, बड़ा बेनिफिट हम लोगों को मिलता है। तो अगर हम देखें यहाँ पर अठारह सौ बहत्तर की बात कर रहे हैं तो अठारह सौ बहत्तर में जो धारा ग्यारह है उसमें उन उन तथ्यों की बात की गई है जो सुसंगत, ठीक है, अन्यथा तो सुसंगत नहीं है, बट कब सुसंग, सुसंगत होंगे। जो सेक्शन नाइन है वो बात करता है शनाख्त के संबंध में, यानी कि जो सुसंगत तथ्यों के स्पष्टीकरण के पुनर्स्थापन के लिए आवश्यक है, इनकी शॉर्ट में शिनाख्त वाली जो बातें आ जाती हैं। सेक्शन बारह जो आ जाता है वो नुकसानी से संबंधित केसेस में आया तो सिविल केसेस होते हैं, और सेक्शन एट जो अठारह सौ बहत्तर वाले का वो आचरण से संबंधित प्रोसीजर है, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर बात करें किसकी, BSA 2023 की, तो सेक्शन 11 अगर हम देखें तो धारा 11 जो हमारी आ जाती है वो आ जाती है जो अधिकार और रूढ़ी के प्रसंगत केसेस होते हैं उनसे संबंधित, ठीक है, 11, ठीक है। 12 जो आ जाती है वो जो मन की या शरीर की या शारीरिक दशा प्रकट करने वाले फैक्ट होते हैं उनसे संबंधित आ जाती है। सेक्शन 9 जो है वो अभी वही आ जाता है कि जो तथ्य सुसंगत नहीं है वो कब सुसंगत होंगे। और सेक्शन 8 की अगर हम यहाँ पर बात करें तो सेक्शन 8 में दिया हुआ है आपका, यानी कि जो षड्यंत्रकारी वाली हम चीज़ें पढ़ते थे कॉन्स्पिरेंसी के संबंध में, वो सेक्शन 8 के अंतर्गत दिया हुआ है। तो हमने ओल्ड एंड न्यू दोनों ही एक्टों से संबंधित चीज़ें आपको यहाँ पर बता दी हैं, बट इस क्वेश्चन का कौन राइट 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 ऑप्शन होगा ए वाला। अब आता है next question number thirty two. Question number thirty two बात करता है कि निम्नलिखित में से कौन सा साक्ष्य अधिनियम 2023 की धारा 12 के अंतर्गत मानसिक दशा दर्शाने के रूप में वर्णित नहीं है। यहाँ पर देखिए 2023 का रेफरेंस ये पूछ रहे हैं हमसे। अब मन की, शरीर की और शारीरिक संवेदना दर्शाने वाले फैक्टों के संबंध में जो बात की गई है 2023 में वो सेक्शन 12 में की गई है और अठारह सौ बहत्तर सेक्शन 14 में ऊपर ही हम अभी आपको बता कर आए हैं। तो ये कह रहे हैं नहीं है। सबसे पहले क्वेश्चन में पूछे, पूछ क्या रहा है, है पूछा नहीं पूछा, तो इस क्वेश्चन में पूछा नहीं है, यानी कि मन की मानसिक दशा दर्शाने वाले जो फैक्ट होते हैं ना, तो सेक्शन 12 के अकॉर्डिंग कौन सा फैक्ट नहीं है इनमें मानसिक दशा दर्शाने वाला। तो यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि देखिए सेक्शन ट्वेल्व के अंतर्गत जो है आशय भी इंक्लूड किया गया है, इनके बुरा आशय भी इंक्लूड किया गया है, ठीक है। बी ऑप्शन कह रहा है कि हेतुक, ठीक, सी ऑप्शन कह रहा है कि सद्भाव और डी ऑप्शन कह रहा है उपेक्षा। तो देखिए बुरा आशय यानी कि इंटेंशन और सद्भाव और उपेक्षा, तीनों ही चीज़ें जो हैं धारा 12 में दी हुई हैं। अब यहाँ पर जो चीज़ें नहीं दी हुई मानसिक दशा दर्शाने वाले तथ्यों में वो है हेतुक। तो क्वेश्चन नंबर 32 का राइट आंसर होगा ऑप्शन होगा बी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आता है नेक्स्ट 33। क्वेश्चन नंबर 33 में बात की गई है कि कै पर ख की हत्या का आरोप है।
तो हत्या किसकी हुई है? देखिए हत्या हुई है ख की। आरोप किस पर लगाया हुआ है? कै पर, कि कै ने ख को मारा है। आरोप लगाया गया है, देखिए एलिगेशन लगाया गया उस पर। अब कै उससे इनकार कर रहा है, क्या कह रहा है कि उसने ख को नहीं मारा। अब यहाँ पर ये जो हम ऑप्शन पढ़ेंगे इसमें कौन सा फैक्ट रिलीवेंट होगा उसकी मृत्यु से संबंधित? तो ए ऑप्शन कह रहा है कि कै की बी से जो थी, ख से जो थी शत्रुता थी, क्योंकि वह उसकी स्त्री से, ठीक है, अवैध संबंध रखता था, इसलिए भाई यहाँ पर ये चीज़ें रिलीवेंट होंगी। बी ऑप्शन कह रहा है कि हत्या से थोड़ी देर पहले कै खुला चाकू लिए गुस्से में ख के मकान की ओर जा रहा था, ठीक है, ये ऑप्शन नंबर बी हो गया। अब आता है option number C. Option number C है कि हत्या के कुछ समय बाद वो क्या है, फरार हो गया, ठीक है। पहला क्या कह रहा है कि उसकी स्त्री के साथ अवैध संबंध थे, दूसरा कह रहा है कि उसको जाते हुए देखा, तीसरा कह रहा है कि जब उसका मर्डर से थोड़ी देर बाद से आती वो फरार हो गया भाई। चौथा ऑप्शन कह रहा है कि थोड़ी देर पहले कै ने गै से भी कहा था कि वह ख से अपना बदला लेगा। और लास्ट इसमें पांचवा ऑप्शन है ये जो कह रहा है कि क्या सभी सुसंगत हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन में जो है फैक्ट इशू नहीं पूछा, रिलीवेंट फैक्ट पूछा है। तो अगर हम इन चारों ऑप्शंस को देखें तो ये कहानी बयां करते हैं कि सबसे पहले क्या था, उसकी महिला के साथ जो थे ख के जो थे कै की महिला के साथ इलीगल रिलेशन थे, जिसके पश्चात उसे क्या ख के जहाँ पर ख था उस तरफ जाते हुए देखा, ठीक है। फिर उसके पश्चात उनके साथ क्या हुआ, वो जो है वहाँ जब उसका मर्डर हुआ तो वो क्या हो गया, फरार हो गया। और उसके बाद उसे उसने कैसे भी ये चीज़ें कही थी कि वह उससे बदला लेगा। तो अगर हम एक बार आपको फिर चार ऑप्शन दिखा दें कि ये ऊपर दो ऑप्शन हो गए आपके एंड नीचे दो ऑप्शन हो गए आपके, और ये इसमें पांचवा ऑप्शन, इसका मतलब राइट क्या होगा, राइट ऑप्शन होगा इसमें ई, कि ये चारों ही जो कंडीशंस हैं वो उस काम को अंजाम देने के मामले में रिलेवेंट साबित होंगी और फैक्ट इशू तक पहुंचने में जो है मदद करेंगी। क्योंकि सुसंगत तथ्य क्या होते हैं, जो विवादक तथ्यों की जड़ तक पहुंचने में मदद करते हैं वो ही तो सुसंगत तथ्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, ये कह रहा है कि कै की शास्य आसन, आसन देखिए इसको शूटिंग बोलते हैं, मतलब जो शूट करना, गोली चलाना। तो कै शास्य आसन द्वारा ख की मृत्यु करने के लिए विचारित है। यहाँ पर मृत्यु हुई है ख की, और की किसने है, कै ने, कैसे शूट करके। विचारण चल रहा है देखिए क्या का यहाँ पर। अब फैक्ट आता है कि कै जो है ये पर्सन जिसने ख, ख को मारने का जिस पर विचारण चल रहा है, लोगों पर उनकी हत्या करने की इंटेंशन से शूटिंग करने का क्या था, अभ्यासी था। अब यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि भाई मामला तो ख के मर्डर का विचारण का चल रहा है, बट वहां पर अगर आप इधर उधर की इस बात से बातें करते हो कि इस पर और भी लोगों की जो है हत्या करने के आशय से आसन करने का अभ्यासी था, तो क्या ये जो क्वेश्चंस हैं ये हमारे BSA 2023 के अकॉर्डिंग रिलेवेंट होंगे? तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन देख लेते हैं। पहला कह रहा है विसंगत है, ठीक है, ये जो तथ्य है, जो तथ्य प्रस्तुत किया जाता है न्यायालय में क्या है, विसंगत है। बी कह रहा है सुसंगत है, सी कहता है कि स्वीकृति की कैटेगरी में आएगा, और डी कह रहा है कि संस्वीकृति कैटेगरी में आएगा। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन जो है वो होगा ए, कि इस प्रकार का जो फैक्ट सामने आता है वो फैक्ट जो है विसंगत माना जाएगा। अब विसंगत कहाँ माना जाएगा? तो BSA 2023 के सेक्शन 12 में था, में है एंड अठारह सौ बहत्तर के सेक्शन 14 में। ये चीज़ें जो हैं, ये इलिस्ट्रेशन है, ये क्या चीज़ें हैं, विसंगत माना जाएगा। भाई ट्रायल किसी और का चल रहा है, आप चीज़ें किसी और को इंक्लूड कर रहे हैं, इससे क्या होता है? देखिए ये चीज़ें इसलिए रखी गई हैं ताकि एक लंबी प्रक्रिया को रोका जा सके, क्योंकि जो मुद्दा है आप उसी से संबंधित एविडेंस लाओ ना। आप इधर उधर की एविडेंस अगर लाओगे कोर्ट के अंदर तो जो मेन प्रोसीडिंग मामले की है वो कब तक कंप्लीट होगी? वैसे ही न्यायालय के अंदर केसेस का इतना ढेर लगा हुआ होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। ये कह रहा है कि साक्ष्य अधिनियम 2023 में एक व्यक्ति की पूर्व दोष सिद्धि किस धारा के अंतर्गत सुसंगत है? भाई एक व्यक्ति जिसने पहले भी अपराध किया फिर दोबारा कर दिया, बट ऐसा नहीं कि उस पर पहले केवल आरोप लगा था, उसने पहले जो अपराध किया था वो उस पर सिद्ध भी हो गया था। अब ऐसी स्थिति में अगर वो मानो बाद में, जैसे अभी हमने उस रजिस्ट्रेशन के अंदर पढ़ा कि भाई आप जिस मामले को सुन रहे हो उस मामले में उसी प्रोसीजर से संबंधित, उसी मामले से संबंधित आप जो है एविडेंस दोगे, अदर किसी केस की नहीं दोगे। बट यहाँ पर जो हम पढ़ेंगे ये इस चीज़ का एक तरीके से एक्सेप्शन प्रस्तुत करता है, ठीक है। ये क्या कह रहा है, यानी कि ये जो हम पढ़ रहे हैं ये है, सबसे पहले तो हम आपको बता दें इसी सेक्शन बारह के इलिस्ट्रेशन से, सॉरी एक्सप्लेनेशन से रिलेटेड है, तो वही चीज़ें यहाँ पर हैं। आखिर एक्सप्लेनेशन कौन सा है वो आप सही ऑप्शन बताएंगे। पहला ऑप्शन कह रहा है कि धारा छः का स्पष्टीकरण टू, ऑप्शन नंबर बी है धारा बारह का स्पष्टीकरण टू, ऑप्शन सी है धारा चौदह का स्पष्टीकरण टू, और डी कहता है कि धारा चौबीस का स्पष्टीकरण, ठीक है। तो सबसे पहले आपकी जहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ये चीज़ें जो हैं अब सेक्शन बारह में आ गई हैं, तो सेक्शन बारह का स्पष्टीकरण टू ये कह रहा है कि अगर किसी केस में किसी व्यक्ति का विचारण चल रहा होता है और वो पहले भी किसी अपराध के दोष सिद्ध होता है तो वो चीज़ें उसके आचरण से संबंधित मामलों को लेकर के वहाँ पर जो है दिए जाएगा, उसका साक्ष्य रिलेवेंट होगा। अगर हम अठारह सौ बहत्तर की बात करते हैं तो वहाँ पर ये राइट ऑप्शन सी सही होता, बट यहाँ पर देखिए दो हज़ार तेईस से संबंधित क्वेश्चन हमसे पूछा गया है। नेक्स्ट आता है question number thirty six. Question number thirty six जो है ये बात करता है कि ओमेनिया प्रेजुम्ड राइट is एक्टा सूक्ति का क्या अर्थ होगा, ठीक है। ए कह रहा है सभी तथ्यों को उचित अवधारित किया जाना, बी कह रहा है कि सभी तथ्यों को उचित अवधारित नहीं किया जाना, सी ऑप्शन कह रहा है कि सभी तथ्यों को गलत माना, और डी ऑप्शन कह रहा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कि सभी तथ्यों का उचित अवधारित किया जाना। और ये जो हमारी मैक्सिम आती है ये मैक्सिम मोस्टली आती है आपके जो क्वेश्चन नंबर जो सेक्शन सिक्सटीन हम लोग पढ़ते थे, बट फोर्टीन पढ़ेंगे किसमें, BSA के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। ये कहना है कि प्रश्न यह है, देखिए इलिस्ट्रेशन है कि क्या एक विशिष्ट पत्र कै को मिला, इस संदर्भ में कौन सा तथ्य सुसंगत होगा, ठीक है। क्या पूछ रहे हैं कि प्रश्न है कि विशिष्ट जो लेटर था वो कै को मिला, अब उसको लेटर मिला नहीं मिला इस संबंध में रिलेवेंट फैक्ट कौन सा है। तो सबसे पहले हम आपको थोड़ा सा बता दें कि यह जो इलिस्ट्रेशन से, से रिलेटेड आपका जो ये क्वेश्चन बना हुआ है थर्टी सेवन नंबर, ये BSA 2023 के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो सेक्शन नंबर सिक्स दो हज़ार तेईस में तो सेक्शन फोर्टीन से आएगा एंड अठारह सौ बहत्तर वाले BSA के अकॉर्डिंग जो है ये पहुंचेगा अब आपका जो अठारह सौ बहत्तर वाला था उसके सेक्शन सिक्सटीन में था। और इस इनका जो ये रजिस्ट्रेशन है रजिस्ट्रेशन नंबर टू है, क्योंकि ध्यान रखिएगा आपके साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत बहुत इलिस्ट्रेशन, आपको सभी इलिस्ट्रेशन अच्छे से याद होने चाहिए क्योंकि प्री हो या मेंस हो सब में बहुत ही इंपॉर्टेंट इलिस्ट्रेशन होते हैं। तो देखिए इसमें ऑप्शन देख लेते हैं कि कौन सा फैक्ट रिलीवेंट है। उसे सामान्य अनुक्रम में डाक में डाला गया, ए ऑप्शन कह रहा है। बी ऑप्शन है कि पत्र क्लर्क को दिया गया। सी ऑप्शन है कि उसे डाक में डाला गया, पुनः प्रेषण द्वारा नहीं लौटाया गया। डी ऑप्शन है कोई भी कथन सत्य नहीं है। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा सी कि भाई ये रिलीवेंट फैक्ट क्या है कि विशिष्ट पत्र क्या को मिला, क्योंकि उसे डाक में डाला गया और फिर दोबारा वो पुनः प्रेषण द्वारा उसे लौटाया ही नहीं गया। भाई जब डाक में एक बार डाल दिया और दोबारा वो पुनः प्रेषण केंद्र द्वारा लौटाया नहीं गया तो उसका मतलब क्या होगा, लेटर भाई मिल गया होगा। क्योंकि कोई भी लेटर आपने भेजा और अगर सामने जिसको भेजा उसको नहीं मिला तो आपका लेटर आपके पास वापस आ जाता है, बट वो लेटर देखिए वापस नहीं आया तो उसका मतलब क्या है कि उस व्यक्ति को मिल गया जिसके लिए भेजा था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, ये कह रहा है कि तलाक के केस में पत्नी द्वारा अपने प्रेमी को लिखे गए पत्र की भावना धारा बारह दो हजार तेईस वाले BSA के अंतर्गत क्या मानी जाएगी। भाई उसकी जो फीलिंग्स हैं, क्योंकि हमारी जो आ, मन की या शरीर की शारीरिक संवेदनाएं चीज़ें कहाँ रिलेवेंट है बारह BSA के अकॉर्डिंग। तो ये चीज़ें हैं कि ये जो चीज़ें उसने अपने लेटर के थ्रू अपने प्रेमी को लिखी अपने मन की भावना इंटेंशन, तो क्या वो इस सेक्शन के अकॉर्डिंग सुसंगत है। बी ऑप्शन कह रहा है कि विसंगत है, सी ऑप्शन कह रहा है कि संस्वीकृति है, डी ऑप्शन कह रहा है कि कोई भी सही नहीं है। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा ए वाला, ठीक है, कि ये धारा बारह के अकॉर्डिंग रिलेवेंट मानी जाएगी। नेक्स्ट है question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है कि स्वयं से बात करते हुए भी संस्वीकृति हो सकती है, संस्वीकृति को किसी अन्य व्यक्ति को सूचित किया जाना आवश्यक नहीं है, यह किस केस में कहा गया है। तो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट लीडिंग केस है, ध्यान रखिएगा। पहला कह रहा है कि संक्रिया बनाम राजस्थान राज्य, बी ऑप्शन है बूटा सिंह बनाम पंजाब राज्य, सी ऑप्शन है साहू बनाम उत्तर प्रदेश राज्य, डी ऑप्शन निशिकांत झा बनाम बिहार राज्य। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा सी, साहू बनाम उत्तर प्रदेश राज्य केस में कहा गया था कि जरूरी नहीं कि संस्वीकृति जो है वो आप किसी को संसूचित करो, और बड़बड़ाकर भी कोई चीज़ें व्यक्ति जो है स्वीकृत कर रहा है, बड़बड़ाए किसी चीज़ को लेकर के, तो वहाँ पर भी जो है संस्वीकृति मानी जाएगी, ऐसा इस केस में किया गया था। क्योंकि यूपी का केस है तो वैसे भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, सह अभियुक्त द्वारा अपराध के समय दिया गया कथन साक्ष्य अधिनियम 2023 में ग्राह्य है। देखिए 2023 को रेफरेंस देके यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं, सह अभियुक्त, ऑप्शन ए है धारा 30 में, ऑप्शन बी धारा 24 में, ऑप्शन सी धारा 26 में, ऑप्शन डी धारा 29 में। जो मेन आधार है वो 2023 का अधिनियम है, तो आपकी जानकारी के बताए राइट ऑप्शन होगा यहाँ पर भी धारा 24 में, क्योंकि सह अभियुक्त की संस्वीकृति वाली जो चीज़ें हैं, ठीक है, यहाँ पर देखिए मेन चीज़ें यहाँ से संबंध हमने आपसे एक क्वेश्चन और पूछा था कि सहअभियुक्त द्वारा अपराध के समय दिया गया कथन कहाँ पर ग्राह्य है, वहाँ पर जो है सेक्शन फोर के अकॉर्डिंग ग्राह्य माना था। बट यहाँ पर देखिए अगर हम उसे एक ही ट्रांजेक्शन के पार्ट के अकॉर्डिंग देखें तो वहाँ पर भी वो रिलीवेंट होगा, बट सहअभियुक्त की संस्वीकृति को ग्राह्य बनाया कहाँ गया है, तो BSA सेक्शन 24 में चीज़ें हम पढ़ते थे अठारह सौ बहत्तर के सेक्शन 3 में, बट इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट ऑप्शन होगा आपका बी वाला। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 41, अवांछनीय विधि से प्राप्त साक्ष्य ग्राह्य है यदि यह अन्यथा सुसंगत है। भाई चाहे जो साक्ष्य ग्राह्य है, जो साक्ष्य प्राप्त किया वो अवांछनीय विधि से प्राप्त किया, बट वो रिलीवेंट है। भाई अगर चीज़ें रिलीवेंट है तो वो ग्राह्य होंगी, ठीक है। तो किस केस में कहा गया था? ए कह रहा है हरप्रसाद बनाम शिवदयाल, बी ऑप्शन कह रहा है कर्नाटक राज्य बनाम चांद बासा, सी ऑप्शन कह रहा है पुष्पा देवी एम जटिया बनाम M L Wadhwa, D option कह रहा है रोनी बनाम महाराष्ट्र राज्य। तो इसमें राइट ऑप्शन होगा सी वाला, पुष्पा देवी एम जाटिया बनाम एम एल वाधवा, वाधवा के केस में ऐसा बोला गया था कि अवांछनीय विधि से भी प्राप्त साक्ष्य ग्राह्य होगा यदि वो अन्यथा रिलेवेंट माना गया है, ठीक है। ऑप्शन उसके बाद आता है हमारा question number forty two. Question number forty two कहता है कि सीसीटीवी, देखिए यहाँ पर केसेस आ रहे हैं, ध्यान रखिएगा सभी को, आप लिख लीजिएगा सभी केसेस को। सीसीटीवी कैमरे की फिल्म का हिस्सा सर्वोत्तम साक्ष्य किस केस में कहा गया है? पहला वाला ऑप्शन कह रहा है कि टोमासो ब्रूनो बनाम उत्तर प्रदेश राज्य, बी ऑप्शन है जसबीर सिंह बनाम तारा सिंह, सी ऑप्शन है कल्पनाथ राय बनाम महाराष्ट्र राज्य, डी ऑप्शन है किरण चंद्र बनाम हरियाणा राज्य। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा ए, टोमासो ब्रूनो बनाम उत्तर प्रदेश राज्य के केस में कहा गया था कि सीसीटीवी जो कैमरे की फिल्म होती है वो सर्वोत्तम साक्ष्य कैटेगरी में आती है। और आप जानते हो कि आज के समय में कितनी इंपॉर्टेंट ये चीज़ें हो गई हैं सीसीटीवी कैमरे के पार्ट। 43 कह रहा है कि न्यायालय में निरीक्षण के लिए प्रयुक्त दस्तावेज में शामिल हैं। न्यायालय में निरीक्षण के लिए जो दस्तावेज पेश किए जाते हैं उन दस्तावेजों में क्या-क्या शामिल किया जा सकता है? ए ऑप्शन कह रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख, बी ऑप्शन कह रहा है डिजिटल अभिलेख, सी ऑप्शन कह रहा है ए और बी दोनों सही है, एंड डी ऑप्शन कह रहा है कि कोई नहीं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 42 का आंसर नंबर सी जो है बिल्कुल सही होगा। इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल दोनों ही अभिलेखों में प्रयुक्त दस्तावेजों को इंक्लूड किया गया, क्योंकि डिजिटल इंडिया में चीज़ें ज़्यादातर एविडेंस जो है डिजिटल प्रस्तुत किए जा रहे हैं और ये चीज़ें जो है न्यू ऐड की गई हैं। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर 44, तथ्यों की सुसंगति का प्रावधान। तथ्यों की सुसंगति का जो प्रावधान है वो साक्ष्य अधिनियम 2023 में कहाँ पर निहित है? देखिए ये पूरा पूछ लिया इन्होंने, कहाँ पर निहित है, कहाँ से कहाँ तक के चैप्टर्स में आप जो है तथ्यों की सुसंगति पढ़ते हैं। सबसे पहले हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये तथ्यों की सुसंगति का जो प्रावधान है सबसे पहले अठारह सौ बहत्तर वाले में हम लोग कहाँ पढ़ते थे, यानी कि पार्ट तो फर्स्ट था, चैप्टर टू, टू था और सेक्शन फाइव से आपका पड़ता था फिफ्टी फाइव तक। जी हाँ, यानी कि अठारह सौ बहत्तर में भाग एक में चैप्टर टू में सेक्शन फाइव से फिफ्टी फाइव तक जो है तथ्यों की सुसंगति का प्रावधान था। बट यहाँ पर हमारा क्वेश्चन क्या है, 2023 में कहाँ पर किया गया BSA? तो भाग देखिए दो है यहाँ पर, पहला ऑप्शन की बात कर रहे हैं, भाग दो, अध्याय भी दो और धारा तीन से पचास तक में। बी ऑप्शन कह रहा है कि भाग दो, अध्याय दो, धारा तीन से चालीस तक। सी ऑप्शन कह रहा है कि भाग तीन, अध्याय तीन और धारा तीन से पचास तक। डी ऑप्शन कह रहा है कि भाग दो, ठीक है, और अध्याय तीन और धारा छः से पचपन तक। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ तथ्यों की सुसंगति जो है BSA 2023 में राइट ऑप्शन होगा ए, कि ये चीज़ें भाग दो में ही इंक्लूड कर दी गई हैं, अध्याय भी दो ही है और साथ ही धारा जो है तीन से पचास तक में ये चीज़ें दी हुई हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है फोर्टी फाइव, जो कहता है कि सबूत का क्या परिणाम होता है। इन चारों ऑप्शंस में सबूत का परिणाम क्या है, ठीक है। ए जांच का, बी साक्ष्य का, सी अन्वेषण का और डी कथन का। तो सबूत किसका परिणाम होता है भाई, कौन सी चीज़ आप कोर्ट में जाकर देते हो जिससे सबूत मिलते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन होगा बी, यानी कि सबूत जो परिणाम है वो साक्ष्य का परिणाम है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स कह रहा है कि निम्न में से किस केस में लेमिंगटन रोड शूटिंग षड्यंत्रवाद के नाम से जो है फेमस माना जाता है, कौन से केस इस नेम से फेमस है? तो सबसे पहले हम बता दें षड्यंत्र देखिए आप अठारह सौ बहत्तर सेक्शन टेन में पढ़ते थे और यहाँ पर सेक्शन एट, क्योंकि हमने क्या कर दिया टू माइनस कर दो, तो यहाँ पर जो सेक्शन एट और वहाँ पर सेक्शन टेन में दिया हुआ था, ठीक है। अब यहाँ पर एक पूछ रहे हैं कि लेमिंगटन रोड शूटिंग षड्यंत्र के नाम से कौन सा केस था। ये ऑप्शन कह रहा है आर बनाम ब्लैक और टाई, बी है मिर्जा अकबर बनाम किंग एम्परर, तीसरा है आनंदी बाई बनाम राजा राम, डी ऑप्शन कह रहा है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स का राइट आंसर होगा बी, ठीक है, यानी कि मिर्जा अकबर बनाम किंग एम्परर का जो केस था ये लेमिंगटन रोड शूटिंग षड्यंत्र से फेमस था और भाई सेक्शन टेन बी एस अठारह सौ बहत्तर का बहुत ही लीडिंग केस था ये मिर्जा वाला, ठीक है। फोर्टी सेवन क्वेश्चन कह रहे हैं कि Bharatiya Sakshya Adhiniyam दो हज़ार तेईस के किस सेक्शन में स्वीकृति को परिभाषित किया गया है? किसको परिभाषित किया गया है? स्वीकृति को। वही बहुत एक तरीके से कह सकते हैं कि कुछ चीजें हमारे एविडेंस की जान है, साक्ष्य अधिनियम की जान है। क्या? जैसे स्वीकृति, संस्वीकृति, डाइंग डिक्लेरेशन, ये कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं। परीक्षाएं ये तो मोस्टली चाहे प्री हो चाहे मेंस हो, हर एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट आती हैं। तो यहाँ पर पूछा है कि स्वीकृति को कहाँ डिफाइन किया गया, तो पहले हम थोड़ा सा रेफरेंस आपको देंगे अठारह सौ बहत्तर का। तो अठारह सौ बहत्तर के सेक्शन 17 में था, बट हम बात कर रहे हैं BSA 2023 की। तो ए ऑप्शन कह रहा है कि धारा सत्रह, बी ऑप्शन कह रहा है धारा पंद्रह, सी ऑप्शन कह रहा है धारा पच्चीस, डी ऑप्शन कह रहा है धारा चौदह है। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा बी धारा पंद्रह, क्योंकि टू माइनस कर दिया। अभी तक देखिए टू का फंडा चलता रहेगा, बस थोड़े से आगे जाने पर यह फंडा थोड़ा और एक्स्ट्रा हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि पहले सत्रह में थे, दो माइनस कर दिए, फिफ्टीन यहाँ पर जो है हो गया है। अब क्या करेंगे कि स्वीकृति कहाँ पर डिफाइन है, फिफ्टीन के अंदर।
बिना किसी पूर्व धारणा से जारी किए गए संदेश सुरक्षित हैं, ठीक है। बिना किसी पूर्व धारणा से जारी किए गए जो संदेश हैं वो सुरक्षित माने गए हैं। तो यहाँ पर देखिए मेनली बिल्कुल आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा कि 2023 से मेनली ये क्वेश्चन जो है इंट्रोड्यूस हमारा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ऑप्शन देखिए आप कौन-कौन से हैं। तो पहला ये कह, पहला जो है हमारा पहला कह रहा है कि साक्ष्य अधिनियम 2023 की धारा 22, बी ऑप्शन कह रहा है कि साक्ष्य अधिनियम 2023 की धारा 21, सी ऑप्शन कह रहा है कि साक्ष्य अधिनियम 2023 की धारा 23 और डी वाला कह रहा है धारा 25। तो यहाँ पर देखिए किसी बिना किसी पूर्व अवधारणा वाली बात जो है अगर हम BSA 2023 के अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पर क्योंकि देखिए ये चीज़ें जो है एज it is same रखी गई हैं हमारे लॉस के अंदर, ठीक। तो BSA के सेक्शन 21 के अकॉर्डिंग आएंगे, राइट ऑप्शन होगा बी। बट अगर हम इसे अठारह सौ बहत्तर से, क्योंकि आपको याद तभी होगा कि अठारह सौ बहत्तर में क्या चीज़ें थी, बिल्कुल थी सेक्शन 23 में जो आप पढ़ते थे कि admission in civil cases when relevant, की सिविल केसेस में की गई स्वीकृति कब रिलीवेंट होती है, तो वो चीज़ें जो है BSA 2023 के सेक्शन 21 में है। और भाई अगर ये चीज़ें 23 में हम पढ़ते थे कि बिना किसी पूर्व धारणा वाली चीज़ संदेश जो है वहाँ पर 23 में सुरक्षित है, तो यहाँ पर 21 में भी सुरक्षित ही रखे जाएंगे, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट केसेस है क्योंकि अकेला क्या है सिविल मामलों से रिलेटेड है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 49, Bharatiya Sakshya Adhiniyam 2023 में निम्न में से कौन सी धारा आपराधिक मामलों से संबंधित नहीं है? ए दो धारा 27, बी कह रहा है धारा 23, सी कह रहा है धारा 21 और डी कह रहा है धारा 22। 2023 को पूछ रहा है तो राइट ऑप्शन होगा सी धारा 21, क्योंकि जो चीज़ें अठारह सौ बहत्तर सेक्शन 23 में थी वो दो हज़ार अठारह सौ बहत्तर की धारा 23 में थी, 2023 की धारा 21 में दी हुई है, तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा सी धारा 21, क्योंकि ये धारा जो है आपराधिक मामलों से संबंधित नहीं है, सिविल मामलों से संबंधित है, तो नहीं पर फोकस किया था क्या सभी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50, Bharatiya Sakshya Adhiniyam धारा 21, ठीक है, Bharatiya Sakshya Adhiniyam धारा 21 एक स्वीकृति संस्वीकृतिकर्ता की ओर से उसके पक्ष में तब सुसंगत होती है जब ऐसी स्वीकृति साक्ष्य अधिनियम 2023। अब ये पूछ रहे हैं कि ये चीज़ें कि अगर हम BSA के अकॉर्डिंग देखें, ठीक है, Bharatiya Sakshya Adhiniyam अठारह सौ बहत्तर के अकॉर्डिंग अगर हम देखते हैं तो सेक्शन 21 में एक चीज़ दी हुई थी कि स्वीकृति जो है उन्हें करने वाले व्यक्ति के विरुद्ध मोस्टली की जाती है, बट कुछ कंडीशंस में उनकी ओर से भी साबित की जा सकती है, जैसे कि वो सेक्शन 32 के अकॉर्डिंग हो, मन की दशा के रूप में हो या अन्य कहीं भी रिलीवेंट हो अदर, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये चीज़ें अठारह सौ बहत्तर सेक्शन 21 में थी, बट 2023 वाले में कहाँ पर दी हुई है, तो यहाँ पर जो है राइट ऑप्शन होगा आपका ए कह रहा है धारा 21, बी कह रहा है धारा 19, सी कह रहा है धारा 20 और डी कह रहा है धारा 31। क्योंकि नॉर्मली बात है भाई, अगर दो हज़ार अठारह सौ बहत्तर वाले में धारा 21 थी तो यहाँ तो ए राइट ऑप्शन होने से गया, ठीक है।
तो यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा बी, कि 1872 वाले एविडेंस एक्ट में जो चीज़ें धारा 21 में दी हुई थी वो 2023 के सेक्शन 19 में दी हुई है कि स्वीकृति उसे करने वाले के विरुद्ध और उसकी ओर या उस, उसके ओर से उसके द्वारा भी साबित की जा सकेगी। कंडीशंस हम आपको बता चुके हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 51, ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। ठीक है, सही स्टेटमेंट पूछ रहा है। ए ऑप्शन स्वीकृतियाँ केवल मौखिक हो सकती हैं, बी ऑप्शन स्वीकृतियाँ केवल मौखिक या दस्तावेजी हो सकती हैं, सी ऑप्शन स्वीकृतियाँ केवल दस्तावेजी हो सकती हैं और डी ऑप्शन स्वीकृतियाँ मौखिक या दस्तावेजी या इलेक्ट्रॉनिक रूप में हो सकती है। राइट ऑप्शन होगा डी, क्योंकि फिफ्टीन बी एस दो हज़ार तेईस का सेक्शन बता रहा है कि तीनों रूप में जो है स्वीकृति की जा सकती है, तीनों ही रूप में की गई स्वीकृति जो है स्टेटमेंट के रूप में ग्राह्य होगी। क्वेश्चन नंबर जो है देखिए फिफ्टी टू, स्वीकृति करने वाले पर बंधनकारी होती है। किस किस पर बंधनकारी होगी, कब होगी? ए कह रहा है जहां तक वह विधि से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है जहां तक वह तथ्य एवं विधि से संबंधित है। सी कह रहा है जहां तक वह तथ्य से संबंधित है और डी कह रहा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सिंपल सी बात है भाई, आप जो है कोई भी जो पक्षकार है वो स्वीकृति तथ्य से संबंधित तो कर सकता है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन होगा सी, ना तो विधि से संबंधित कर सकता है ना दोनों को मिक्सचर। भाई विधि से संबंधित स्वीकृति करने का तो पक्षकारों का साक्ष्यों का मतलब ही नहीं बनता, वो केवल तथ्य से संबंधित स्वीकृति ही कर सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, ये कह रहा है कि स्वीकृति कौन कर सकता है? ए एक स्वतंत्र व्यक्ति, बी न्यायालय, सी कार्रवाई से संबंधित गवाह और डी वह व्यक्ति जिससे हित उत्पन्न हुआ है। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या होगा देखिए, वह व्यक्ति जिससे हित उत्पन्न हुआ है वह व्यक्ति क्या कर सकता है, स्वीकृति है जो कर सकता है। देखिए एक स्वतंत्र व्यक्ति से कोई मतलब नहीं, हर कोई व्यक्ति स्वतंत्र है, वो कोई स्वीकृति थोड़ी कर सकता है। अब कार्रवाई से संबंधित जो गवाह है, कहीं गवाह तो अलग कंडीशन में आ गया, वो स्वीकृति से उनका क्या मतलब, कोर्ट कोर्ट का स्वीकृति को मतलब नहीं, तो जिस व्यक्ति का उस केस में जो संपत्ति या धन संबंधी जो चीज़ें हैं उनमें इंटरेस्ट है वही तो कर सकता है। और ये चीज़ें कहाँ पर दी हुई हैं, BSA 2023 के सेक्शन 16 के अंतर्गत। ध्यान रखिए इसके अंतर्गत दी हुई हैं, 16 के अंतर्गत जो है दी हुई हैं। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, हमने इसका राइट ऑप्शन बता दिया आपको, डी होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 54, इसमें यहाँ पर देखिए सुमेलित करवा रहा है, मिलान करवा रहा है, तो ध्यान रखिएगा नीचे देखिए यहाँ पर ऑप्शन नीचे हम दिखाएंगे, ये कूट का, कूट वाला क्वेश्चन है। पहले आप यहीं पर मिलान कर लीजिए। यहाँ पर देखिए धारा 15 के क्या बात बताती है, स्वीकृति की परिभाषा बता रही है। धारा जो 16 है वो क्या बता रही है, वो बताती है कि पक-, पक्षकार द्वारा निर्दिष्ट व्यक्तियों द्वारा स्वीकृति की, यही चीज़ बता रही है नहीं। 16 जो सेक्शन है वो बता रहा है कि जो स्वीकृति है वो कार्रवाई के पक्षकार अभिकर्ता द्वारा। जी हाँ, 15 का जो ऑप्शन होगा वो 2 सही है, 16 का जो ऑप्शन 17 सही है, सॉरी हाँ मतलब जो चौथा वाला ऑप्शन है वो ठीक है, यानी कि सिक्सटीन का राइट ऑप्शन जो होगा वो होगा फोर वाला। तो ए यानी कि धारा फिफ्टीन बात करती है टू स्वीकृति की परिभाषा, धारा सिक्सटीन बी बात करती है फोर स्वीकृति कार्रवाई के पक्षकार या उनके एजेंट कर सकते हैं। सेक्शन आपका आता है नेक्स्ट सेवनटीन, सेवनटीन कह रहा है कि कि हाँ, स्वीकृतियाँ जिनकी स्थिति वाद के पक्षकारों के विरुद्ध हो, बिल्कुल सी का आपका तीसरा ही आएगा, सेवनटीन का सेवनटीन, और बिल्कुल एटीन का आएगा ए पक्षकार द्वारा निर्दिष्ट व्यक्तियों द्वारा स्वीकृतियाँ, ठीक है, यानी कि उन व्यक्तियों द्वारा स्वीकृति ने उस वो पार्टी निर्दिष्ट करती है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ए का राइट वन, ए का राइट ऑप्शन क्या है, यहाँ पर आपका दूसरा है, बी का चौथा होगा, सी का तीसरा ही होगा, एंड डी का जो है वो कौन सा है, पहला है। तो आइए अब देखते हैं यहाँ पर हमारा राइट ऑप्शन कौन सा बैठ रहा है, यानी कि ए का हो गया दूसरा, तो ए का दूसरा तीन ऑप्शन में, तो हमारा तो मेल फिट बैठ ही नहीं रहा। उसके बाद आते हैं हम सिक्सटीन, सिक्सटीन का जो है चौथा, तो सिक्सटीन का चौथा हमारा बी एंड सी में बैठ रहा है, ठीक है, दोनों ऑप्शन बैठ रहे हैं। यहाँ पर भी हमारा चलो ए हमने रिमूव कर दिया, बट बी और सी हमारे बचे क्योंकि डी बिल्कुल अलग है, तो डी राइट ऑप्शन नहीं है, बी ए भी नहीं है, तो अब तो कौन बचे हमारे, बी एंड सी बचे, ठीक है। यहाँ पर कौन बचे, बी एंड सी जो है यहाँ पर बचे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं बी, अब हमें देखते हैं तीसरा, सेवनटीन तीसरे का आपका मेनली तीसरा, तो तीसरा सी में आ रहा है, इसका मतलब अब यहाँ पर एक बचा क्योंकि बी में भी ये फर्स्ट लेते हैं तो फर्स्ट का कोई मतलब नहीं, और डी का हो गया पहला, तो राइट ऑप्शन होगा इसका हमारा सी, ठीक है। इस प्रकार से देखिए आपके कितने क्वेश्चंस जो हैं सेक्शंस आपको लर्न हो गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा सुमेल का है, ठीक है। अब यहाँ पर आते हैं कि ये चीज़ें कहाँ कहाँ पर दी हुई हैं। इसे देखिए आपका जो सेक्शन वाला पोर्शन है BSA का वो बहुत ही मजबूत होने वाला है। सबसे पहले हम आते हैं अपने question number, section number twenty five पर कि ट्वेंटी फाइव क्या कह रहा है। तो ट्वेंटी फाइव देखते हैं भाई, यहाँ पर क्या बात करता है कि स्वीकृति निश्चयक सबूत नहीं है, विबंध है। पच्चीस आएगा हमारा तीन से, ठीक है, यानी कि ए ऑप्शन का राइट हो क्या होगा तीन, यानी कि धारा पच्चीस क्या करे कि स्वीकृतियाँ निश्चयक सबूत नहीं है, क्या है, विबंध है, ठीक है। उसके बाद हमारा दूसरा सेक्शन कौन सा आ रहा है, दूसरा सेक्शन आ रहा है हमारा बीस। तो बीस में क्या बात की गई है, ठीक है, सेक्शन बीस में क्या बात की गई है कि जो दस्तावेज हैं उनकी अंतर्वस्तु के बारे में मौखिक स्वीकृति, तो ऐसा कहाँ पर किया गया, देखिए यहाँ चौथे पोर्शन में किया गया है कि दस्तावेजों की जो अंतर्वस्तु है ना उसके बारे में भी मौखिक स्वीकृति, दस्तावेजों में क्या लिख रहा है आप उसके बारे में मौखिक स्वीकृति भी कर सकते हैं। तो बी का यानी कि धारा बीस का हो गया फोर, नेक्स्ट आता है धारा उन्नीस। अब धारा उन्नीस क्या कह रही है भाई, धारा उन्नीस सिंपल वही बात करती है कि स्वीकृतियां उन्हें करने वालों के विरुद्ध और उनके पक्ष में भी की जा सकती है। ऐसा कहाँ लिख रहा है, ऐसा फर्स्ट में लिख रहा है। तो उन्नीस का हो गया हमारा पहला, तो हमारा एक ही बचा। धारा बाईस क्या कह रही है कि उत्प्रेरणा, धमकी व वचन द्वारा की गई संस्वीकृति, तो ये कौन सा हो गया हमारा आ टू वाला। तो अब देखते हैं, पहले यहाँ पर हमें तीन ऑप्शन दिख रहे हैं। ए का हमारा कौन सा है, तीसरा, कि स्वीकृति निश्चय सबूत नहीं है, विबंध है। तो ए का तीसरा हमारा देखिए यहाँ पर बैठ रहा है पहले, ठीक है, थोड़ा इसको ऊपर कर लेते हैं, यहाँ पर जो हमारे सारे ऑप्शन हमको दिख जाएं। तो ए का हमारा कौन सा है, ए का हमारा है तीसरा। तो अगर हम बात करें तो एक तो ए का भी तीन है यहाँ पर और सी पे भी तीन है, तीन ही ऑप्शन तो यानी कि बी और डी हमारा यहाँ पर हम हटा देते हैं। यहाँ पर कंपटीशन किसका, ए का और सी का है। ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं दूसरा, धारा बीस में क्या चीज़ें दी हुई हैं। धारा बीस कहती है कि दस्तावेजों के अंतर्वस्तु के बारे में मौखिक स्वीकृति, यानी कि फोर, यानी कि बी का कौन सा होगा, बी का है हमारा फोर। तो बी का हमारा फोर भाई यहाँ पर ये भी कंपटीशन सेम करा हुआ है, दो ऑप्शन तो हमारे बिल्कुल सेम चल रहे हैं। अब हम आते हैं तीसरे पर, तीसरे का हमारा है पहला, तीसरे का हमारा पहला भाई निकल करके आएगा इसमें सी में, और डी का है दूसरा, इसका मतलब राइट ऑप्शन होगा इसमें कौन सा वाला, सी। देखिए इस तरीके से आपके कितने सेक्शंस हो जाएंगे और इस प्रकार से आप लोग जानते हैं ऐसे क्वेश्चन जो है पुटअप होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा जो है क्रोनो-, क्रोनिकल है, कूट का है। अब बात आते हैं यहाँ पर धारा इक्कीस में। धारा इक्कीस क्या बात करते हुए हम पीछे पढ़े थे, सिविल मामलों में स्वीकृतियाँ, तो कहाँ है ढूंढिए। ए का क्या हो गया, तीन हो गया। तेईस क्या बात करता है, तेईस ढूंढिए। तेईस कह रहा है कि पुलिस अधिकारी से की गई संस्वीकृति कहाँ है, पांचवें में देखिए यहाँ पर पाँच है, तो बी का पांचवा सही हो गया। उसके बाद आ रहा है सी, सी कह रहा है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में क्या दी हुई है, सहअभियुक्त के साथ संस्वीकृति, तो यानी कि सी का जो है आपका सही हो गया पहला वाला। उसके बाद आता है ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन जो हमारा बात करता है वो बात करता है कि तथ्यों की सत्यता को पश्चातवर्ती कार्रवाई में साबित किया जाना, तो बिल्कुल सत्ताईस तो हमारे बिल्कुल, अ, सामने ही रखा गया है देखिए यहाँ पर, और छब्बीस कह रहा है मृत्युकालिक कथन टू। अब यहाँ पर आइए आप लोग देखिए, इक्कीस कहता है कि सिविल कार्यवाहियों में स्वीकृति, यानी कि हमारा ए का क्या है, ए का हमारा तीन है, तो हमारे यहाँ पर तीन क्वेश्चन बैठ रहे हैं A C and D. B को हम छोड़ देते क्योंकि इसमें पहले से अलग ऑप्शन है। उसके बाद आता है तेईस, तेईस क्या कह रहा है, पुलिस अधिकारी कैसे की गई संस्वीकृतियाँ, यानी कि बी का कौन सा है पांचवा, तो बी का पांचवा इन तीनों में ही दिया गया, देखिए यहाँ पर भी संकट है। ठीक है, उसके बाद आते हैं हम चलिए सी ऑप्शन पर। सी ऑप्शन कह रहा है धारा चौबीस, धारा चौबीस बात करता है सहअभियुक्त की संस्वीकृति, तो सी का जो है पहला है, सी का पहला अब देखिए हमारा किस में है, सी में और डी में है, तो ए वाला ऑप्शन भी हमारा अब कंपटीशन से हट गया, अब कंपटीशन सी एम डी के बीच में है। अभी आगे देखते हैं हम अपना डी कह रहा धारा सत्ताईस, धारा सत्ताईस जो है चौथे का चौथा है, तो सिंपल बात बस सी में ही बैठ रहा है हमारा तो फिट। ठीक है, और उसके बाद है धारा छब्बीस मृत्युकालिक कथन, राइट ऑप्शन होगा सी। देखिए इनमें नॉर्मली सब में सी आर है, बट हमारा मेन पर्पज जो है आपको सेक्शन लर्न जो है यहाँ पर कराना है। तो आज की इस वीडियो में हमारे हो गए क्वेश्चन नंबर जो है फिफ्टी सिक्स हम कंप्लीट कर चुके हैं। यदि आप पाना चाहते हैं कि इसी प्रकार से आपको BSA 2023 और साथ ही अठारह सौ बहत्तर के कंपेरिजन के साथ एमसीक्यू मिले और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में भी जो है शेयर करिएगा और लाइक और कमेंट करना तो बिल्कुल ना भूलें कि आपको ये वीडियो।